प्रश्न नंबर इक्यासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने की थी। प्रश्न नंबर बयासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। प्रश्न नंबर तिरासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन 1919 में लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था। प्रश्न नंबर चौरासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी था। प्रश्न नंबर पिचासी, पूना पैक्ट का संबंध किससे है? इसका उत्तर होगा पूना पैक्ट का संबंध दलित वर्ग से है। प्रश्न नंबर छियासी, पूना पैक्ट पर किसने हस्ताक्षर किया था? इसका उत्तर होगा पूना पैक्ट पर महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने हस्ताक्षर किया था। प्रश्न नंबर सतासी, बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंभ कब से हुआ था? इसका उत्तर होगा बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंभ 7 अगस्त 1905 से हुआ था। प्रश्न नंबर अठासी, बंग भंग आंदोलन के नेता कौन थे? इसका उत्तर होगा बंग भंग आंदोलन के नेता सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। प्रश्न नंबर निन्यानवे, बंगाल विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? इसका उत्तर होगा बंगाल विभाजन के समय बंगाल का lieutenant governor sir Andrews Fraser था। प्रश्न नंबर सौ, ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? इसका उत्तर होगा ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय दादा भाई नौरोजी था। प्रश्न नंबर 101, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ हुआ था। दोस्तों इसका उत्तर होगा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ सन 1942 में हुआ था। प्रश्न नंबर 102, भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण क्या था? इसका उत्तर होगा भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण समिति में कोई भारतीय नियुक्त न होने के कारण था। प्रश्न नंबर 103, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर द इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक किसने लिखा था? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर द इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने लिखा था।
प्रश्न नंबर 104, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब और कहाँ हुआ था? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पचासी को बम्बई में हुआ था। प्रश्न नंबर 105, खिलाफत आंदोलन का प्रमुख नेता कौन था? इसका उत्तर होगा खिलाफत आंदोलन का प्रमुख नेता मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली था। प्रश्न नंबर 106, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? इसका उत्तर होगा विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर और तिब्बत का पठार है। प्रश्न नंबर 107, वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? इसका उत्तर होगा वनस्पति घी के निर्माण में हाइड्रोजन गैस प्रयुक्त होती है। प्रश्न नंबर 108, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाला पहला भारतीय कौन था? इसका उत्तर होगा इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाला पहला भारतीय मिहिर सेन था। प्रश्न नंबर 109, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इसका उत्तर होगा इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला आरती शाह थी। प्रश्न नंबर 110, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए? दोस्तों इसका उत्तर होगा स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच की दूरी कम से कम 17 मीटर होनी चाहिए। प्रश्न नंबर 111, मानव निर्मित प्रथम रेशा कौन सा है? दोस्तों इसका उत्तर होगा मानव निर्मित प्रथम रेशा नायलॉन है। प्रश्न नंबर 112, किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? दोस्तों इसका उत्तर होगा निर्वात में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है। प्रश्न नंबर 117, किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा बैंगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। प्रश्न नंबर 114, वाहनों की हेडलाइट में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा वाहनों की हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 115, वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 116, आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों दिखते हैं? दोस्तों इसका उत्तर होगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण आकाश में तारे टिमटिमाते दिखते हैं। प्रश्न नंबर 117, प्राथमिक रंग किसे कहा जाता है? दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर होगा प्राथमिक रंग लाल, हरा और नीला रंग को कहा जाता है। प्रश्न नंबर 118, हवाई जहाज के टायर में कौन सी गैस भरी जाती है? दोस्तों इसका उत्तर होगा हवाई जहाज के टायर में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है।
प्रश्न नंबर 116, टांका धातु या सोल्डर में किस धातु का मिश्रण होता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा टांका धातु या सोल्डर में टीन व सीसा का मिश्रण होता है। प्रश्न नंबर 120, ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? दोस्तों इसका उत्तर होगा ग्लूकोमा रोग का संबंध आंख से है। प्रश्न नंबर 121, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? दोस्तों इसका उत्तर होगा द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक के लेखक चार्ल्स डार्विन थे। प्रश्न नंबर 122, सिनेबार किस धातु का अयस्क है? दोस्तों इसका उत्तर होगा सिनेबार पारा या मरकरी का अयस्क है। प्रश्न नंबर 123, कौन सा यंत्र दूध में पानी की मात्रा मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा दूध में पानी की मात्रा मापने के लिए लैक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 124, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? दोस्तों इसका उत्तर होगा हाइड्रोजन बम परमाणु संलयन पर आधारित है। प्रश्न नंबर 125, पेलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा पेलाग्रा रोग विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। प्रश्न नंबर 126, मछलियों की यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? दोस्तों इसका उत्तर होगा मछलियों की यकृत तेल में विटामिन डी की प्रचुरता होती है। प्रश्न नंबर 127, पानी का घनत्व अधिकतम किस तापमान पर होता है? दोस्तों इसका उत्तर होगा पानी का घनत्व अधिकतम 4 डिग्री सेल्सियस पर होता है। प्रश्न नंबर 128, पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? दोस्तों इसका उत्तर होगा पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होता है। प्रश्न नंबर 129, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका उत्तर होगा मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस है। प्रश्न नंबर 130, ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? दोस्तों इसका उत्तर होगा ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय दादा भाई नौरोजी थे। प्रश्न नंबर 131, भारत के किस राज्य में चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? इसका उत्तर होगा पश्चिम बंगाल में चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है। प्रश्न नंबर 132, भारत में ब्रह्मा जी के एकमात्र मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों इसका उत्तर होगा भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर राजस्थान के अजमेर जिले के पुष्कर में स्थित है।
प्रश्न नंबर 133, पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? इसका उत्तर होगा पागल कुत्ते के काटने से रेबीज या हाइड्रोफोबिया रोग होता है। प्रश्न नंबर 134, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? इसका उत्तर होगा राज्यसभा का पदेन सभापति उपराष्ट्रपति होता है। प्रश्न नंबर 135, दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम और आखिरी महिला कौन थी? इसका उत्तर होगा दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम और आखिरी महिला मैडम मैरी क्यूरी थी। प्रश्न नंबर 136, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? इसका उत्तर होगा कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। प्रश्न नंबर 137, सन उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? इसका उत्तर होगा सन उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कपिल देव थे। प्रश्न नंबर 138, राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? इसका उत्तर होगा राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में टोटल 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? इसका उत्तर होगा नोबेल पुरस्कार की शुरुआत सन 1901 में हुई थी। प्रश्न नंबर 140, पायोरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? इसका उत्तर होगा पायोरिया रोग दांत और मसूड़े को प्रभावित करता है। प्रश्न नंबर 141, नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? इसका उत्तर होगा नासिक गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। प्रश्न नंबर 142, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? इसका उत्तर होगा सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। प्रश्न नंबर 143, जापान की मुद्रा कौन सी है? इसका उत्तर होगा जापान की मुद्रा येन है। प्रश्न नंबर 144, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इसका उत्तर होगा माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला बछेंद्री पाल थी। प्रश्न नंबर 145, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इसका उत्तर होगा माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला संतोष यादव थी। प्रश्न नंबर 146, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? इसका उत्तर होगा डेविस कप टेनिस खेल से संबंधित है। प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कब तक अपने पद पर रह सकता है? इसका उत्तर होगा सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकता है। प्रश्न नंबर 148, संसद का उच्च सदन कौन सा है? इसका उत्तर होगा संसद का उच्च सदन राज्यसभा होता है।
प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, पंचतंत्र के लेखक कौन है? इसका उत्तर होगा पंचतंत्र के लेखक विष्णु शर्मा है। प्रश्न नंबर 150, सन उन्नीस सौ चौवन का भारत चीन समझौता किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर होगा सन उन्नीस सौ चौवन का भारत चीन समझौता पंचशील समझौता के नाम से जाना जाता है।